हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम B.Ed 1st semester के paper 3 gender school and society का एक टॉपिक देखेंगे, सह-शिक्षा विद्यालय co-education school, भारतीय संदर्भ में उनकी शक्तियाँ एवं कमजोरियाँ। भारत में सह-शिक्षा, पश्चिम सभ्यताओं में सह-शिक्षा प्रणाली सबसे साधारण पक्षों में से एक है। अब इसे भारत में भी व्याप्त रूप से देखा जा सकता है। ऐतिहासिक तथ्यों के अनुरूप में प्राचीन भारत में सह-शिक्षा व्याप्त थी, विशेष रूप से वैदिक युग में जब समाज में महिलाओं की उच्च स्थिति थी। आधुनिक समय में इसका तात्पर्य विभिन्न स्तरों पर समस्त लिंगी छात्रों को एक साथ पढ़ाना है, जैसे प्राथमिक विद्यालयों में, विद्यालयों में, विश्वविद्यालयों में। सह-शिक्षा में लड़के एवं लड़कियों को एक ही पाठ्यक्रम, एक ही समय पर, एक ही स्थान पर शिक्षक द्वारा एक ही विधि एवं शासन के अंतर्गत पढ़ाया जाएगा। सह-शिक्षा विद्यालय की विशेषताएं। विशेषताएं रूढ़िबद्धता को तोड़ना, लड़कियों के लिए मनोवैज्ञानिक लाभ, एकीकृत शिक्षा प्रणाली, अत्यधिक शैक्षिक एवं पाठ्येतर अवसर, वसुधैव कुटुंबकम की भावना का विस्तार, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा, विपरीत लिंग के प्रति सम्मान, अत्यधिक मितव्ययी। सह-शिक्षा विद्यालय के उद्देश्य: छात्रों का आध्यात्मिक, नैतिक, सांस्कृतिक विकास करना, छात्रों एवं कर्मचारियों के व्यापक दृष्टिकोण का विकास करके उनमें अंतर्राष्ट्रीय के अंतर्राष्ट्रीयता की भावना का विकास करना, एक विशिष्ट विद्यालय में ही छात्रों को व्यापक शैक्षिक पाठचर्या उपलब्ध कराना, लड़के लड़कियों के लिए शैक्षिक आवश्यकताओं को पूरा करना, छात्रों हेतु डे बोर्डिंग सुविधा उपलब्ध कराना, छात्रों छात्रों को पूर्ण एवं उदारवादी शिक्षा प्रदान करना, प्रत्येक के लिए समान अवसर उपलब्ध कराना, छात्रों के भावनात्मक एवं आध्यात्मिक विकास की परिकल्पना करना। भारतीय संदर्भ में सह-शिक्षा विद्यालय की शक्तियाँ एवं कमजोरियाँ। राजा राम मोहन राय महान समाज सुधारक एवं विद्वान थे, जिन्होंने विभिन्न कुरीतियों के प्रति आंदोलन किया तथा अपने उद्देश्य में सफल हुए। उनका अनुसरण आगे चलकर अन्य सुधारकों ने भी किया। आज वास्तव में सह-शिक्षा को हमारे देश में प्रोत्साहित किया जा रहा है तथा सह-शिक्षा संस्थानों की संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है। शक्तियाँ: आपसी सम्मान विकसित करना, विपरीत विपरीत लिंग के डर को दूर करने में सहायक, नियंत्रित वातावरण को बढ़ावा देना, कार्य का प्रभावी विभाजन, विस्तृत दृष्टिकोण एवं व्यक्तित्व, शिक्षा की कम लागत, एकरूपता बनाए रखना, सामाजिक समूह का विस्तार, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना, आत्मविश्वास का निर्माण, आत्मसम्मान का विकास करना, चरित्र संवर्धन।
सह-शिक्षा विद्यालय की कमियां: विकर्षण की अधिक संभावना, अनैतिक क्रियाएं, व्यक्तिगत भावनाओं की अधिक सहभागिता, अवांछित तर्क एवं मुद्दे अस्वस्थ वातावरण का निर्माण कर सकते हैं, सरलता से अपनाने में कठिन, यौन आकर्षण, स्त्री यातना, लैंगिक विद्यालय एवं लैंगिकता विद्यालय एवं कॉलेजों के लिए विकल्पों को कम कर देता है। कमजोर लिंग की धारणा शिक्षा में बाधक।